आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
शून्य अंश सेल्सियस पर लोहे का घनत्व सात दशमलव पाँच गुना दस की घात तीन किलोग्राम प्रति मीटर की घात तीन है। तो लोहे का घनत्व सौ अंश सेल्सियस पर कितना होगा? दिया है लोहे का रेखीय प्रसार गुणांक एक दशमलव दो गुना दस की घात ऋण पाँच प्रति डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो यहाँ पर ताप के मान, दोनों मान, मतलब प्राथमिक मान क्या है शून्य डिग्री सेल्सियस और अंतिम मान क्या है सौ डिग्री सेल्सियस, दोनों मान डिग्री सेल्सियस पे दिए हैं और रेखीय प्रसार गुणांक भी डिग्री सेल्सियस पे दिया है, तो कोई भी यहाँ पर ताप के मात्रक बदलने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर किलोग्राम प्रति मीटर की घात तीन में हमको घनत्व दिया हुआ है शून्य अंश पर, हमको ज्ञात कहाँ पर करना है, हमको सौ अंश पर ज्ञात करना है, ठीक है दोस्तों। तो प्रश्नानुसार जो दिया है वो लिख लेते हैं, ठीक। घनत्व को डी से प्रदर्शित करें तो डी नॉट का मान दिया हुआ है कितना, सात दशमलव पांच में गुना दस की घात में तीन, ठीक है। और मात्रक क्या दिया हुआ है इसका, किलोग्राम प्रति मीटर की घात में तीन, ठीक है। क्योंकि घनत्व तो क्या होता है दोस्तों, हम सभी जानते हैं द्रव्यमान बटे आयतन, तो द्रव्यमान के लिए किलोग्राम और आयतन के लिए मीटर की घात तीन, ठीक है। तो आयतन प्रसार गुणांक का सूत्र यहाँ पर लगेगा, लेकिन यहाँ पर तो हमको रेखीय प्रसार गुणांक का मान दिया हुआ है, तो आयतन में प्रसार के लिए कैसे निकाल सकते हैं दोस्तों, उसके लिए पहले जो जो लिया वो लिख लेते हैं यहाँ पर, अधिक या अंतिम तापमान और हमको प्रारंभिक तापमान दिया है, तो तापांतर लिख लेंगे अधिकतम ऋण न्यूनतम तापमान, मतलब 100 डिग्री सेल्सियस ऋण शून्य डिग्री सेल्सियस, यानी कि मान क्या आ जाएगा dt का दोस्तों 100 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। जहाँ कैपिटल टी लिखा है मतलब क्या है, ये ताप का मान है, ठीक है। अब हमको यहाँ पर डी स्मॉल डी मतलब घनत्व का मान कब निकालना है दोस्तों, स्मॉल डी घनत्व का मान 100 डिग्री पर निकालना है। चलिए इसको स्मॉल डी से ही प्रदर्शित कर देते हैं, समय नहीं है ये, ये 100 डिग्री सेल्सियस पर घनत्व का मान है, ठीक है। तो इसका मान हमको ज्ञात करना है। रेखीय प्रसार गुणांक का मान दिया मतलब अल्फा का मान दिया है कितना, एक दशमलव दो गुना दस की घात में ऋण पांच, और मात्रक क्या है प्रति डिग्री सेल्सियस, ठीक है। मतलब एक डिग्री सेल्सियस के लिए हमको यहाँ पर गुणांक का मान दिया है रेखीय प्रसार के लिए, ठीक। अब आयतन प्रसार के लिए हमको मान निकालना पड़ेगा क्योंकि हम घनत्व को निकालने वाले हैं, तो वहां पर जरूरत पड़ेगी इसकी, उसको क्या बोलते हैं दोस्तों, गामा, अल्फा बीटा गामा, जहां पर अल्फा क्या है रेखीय और क्षेत्रीय क्या हो जाता है बीटा, और आयतन प्रसार गुणांक की बात करें तो उसको गामा से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। अब आयतन प्रसार गुणांक में मीटर की घात तीन है, मतलब यहाँ पर दोस्तों तीन विमाएं लगती है, ठीक है। विमा हम जानते हैं ना, एक्स अक्ष, वाई अक्ष और जेड अक्ष। अगर एक्स अक्ष पे कुछ किसी चीज को लेकर जाए किसी दूरी पर, ठीक है, शून्य से, तो वो हो जाती है लंबाई। एक्स और वाई अक्ष दोनों में एक साथ लेकर जाए, ठीक है, एक्स और वाई अक्ष में चलिए, तो वहां पर ये क्या बन जाता है दोस्तों, क्षेत्रफल, और उसी को जेड अक्ष के साथ ही साथ लेकर जाए तो ये क्या बन जाता है उसके पश्चात दोस्तों, आयतन, ठीक है। तो यहाँ पर आयतन की बात किया मतलब हमको तीनों दिशाओं पर लेकर जाना पड़ेगा, तो उस तरीके से हम क्या बता सकते हैं, तीन का गुना कर सकते हैं, जो रेखीय प्रसार दिए है, रेखीय प्रसार गुणांक उसका तीन से गुना करेंगे, ठीक है। मतलब गामा का मान अगर हमको निकालना है अब आयतन प्रसार गुणांक का मान तो उसके लिए हमको तीन गुना रेखीय प्रसार गुणांक करना पड़ेगा, ठीक है? तीन गुना अल्फ़ा करना पड़ेगा, ठीक? तो उसके पश्चात हमको यहाँ पर मान मिल जाएगा गामा का, और गामा का मान एक बार मिल जाए तो हम यहाँ पर डीटी का मान बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। तो चलिए गामा का मान यहाँ पर निकाल लेते हैं तीन गुना एक दशमलव दो गुना दस की घात में ऋण पाँच, ठीक है? अब इसको हम गुना करेंगे तो बारह गुने तीन करेंगे तो बारह दो चौबीस, बारह तीन छत्तीस मतलब तीन दशमलव छह मान आएगा और गुने में आएगा दस की घात में ऋण पाँच, मात्रक वही रहेगा प्रति डिग्री सेल्सियस, ठीक है? अब उसके पश्चात गामा का मान हमको प्राप्त हो गया डीटी का मान मतलब 100 डिग्री सेल्सियस पर हमको घनत्व का मान प्राप्त करना है, ठीक? तो दोस्तों हम सभी क्या जानते हैं कि जो घनत्व होता है वो आयतन का व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है? आप स्वयं देख सकते हैं मात्रक पे मीटर की घात तीन नीचे आया है, ठीक है? मतलब द्रव्यमान बटे आयतन एम बटे वी, तो डी बराबर क्या होता है? एम बटे वी होता है, ठीक है? अगर एम को हम ले ले कांस्टेंट, ठीक है, नियत ले ले, तो दोस्तों द्रव्यमान नियत लेने से क्या आ जाएगा हमारे पास में? डी जो होगा वो अनुक्रमानुपाती हो जाएगा एक बटे वी के, ठीक है? और अगर आयतन प्रसार का सूत्र लिखे दोस्तों तो किसी विशेष ताप पर आयतन वी टी बराबर क्या होता है? शून्य ताप पर आयतन, और गुने में क्या आता है? एक धन आयतन प्रसार गुणांक गुना तापमान, ठीक है? अब इस सूत्र में मान रखेंगे तो वी टी और वी नॉट की जगह क्या रख देंगे? अनुक्रमानुपाती का चिन्ह लगा हुआ है तो डी है एक बटे वी का मान, ठीक है? वी का मान क्या हो जाएगा? एक बटे डी हो जाएगा अनुक्रमानुपाती में ही, ठीक है दोस्तों? तो यहाँ से सीधे मान रख सकते हैं क्योंकि दोनों ही पक्षों पर क्या होगा? आयतन, यहाँ पर द्रव्यमान नियत होगा, ठीक है? तो द्रव्यमान दोनों ही पक्षों पर काट सकते हैं, तो सीधे सीधे v की जगह एक बटे डी मान रख सकते हैं, ठीक है? तो एक बटे डी टी रख देते वी टी की जगह, ठीक है? अब वैसे यहाँ पर वी नॉट की जगह एक बटे डी नॉट रख देंगे और यहाँ ऊपर में क्या आ जाएगा? एक धन गामा टी आ जाएगा, ठीक है? तो ये एक धन गामा टी को दोस्तों डी टी के साथ गुना कर देंगे और डी नॉट का मान रख देंगे, ठीक है? डी नॉट बराबर क्या हो जाएगा? डी टी एक धन गामा टी, ठीक है? अब चलिए सभी जगह मान रखते हैं। तो डी नॉट का मान हमको दिया है सात दशमलव पाँच गुना दस की घात में तीन, सात दशमलव पाँच गुना दस की घात में तीन, ठीक है? अब उसके पश्चात और क्या मान दिया हुआ है दोस्तों? हम यहाँ पर ये जो एक धन गामा टी है उसको नीचे पर लाकर रख दे। वैसे नीचे से ही तो ऊपर लेके गए थे, फिर भी नीचे पर लाकर रख देते हैं, आगे हल करने के लिए रखना ही पड़ेगा, ठीक है? और गामा का मान हमने क्या निकाला? तीन दशमलव छह गुना दस की घात में ऋण पाँच। चलिए लिख देते हैं यहाँ पर तीन दशमलव छह गुना दस की घात में ऋण पाँच, साथ में तापमान का गुना होगा, ठीक है? प्रति डिग्री सेल्सियस है और तापमान भी डिग्री सेल्सियस पे दिया है, तो कुछ खास यहाँ पर करने की आवश्यकता नहीं है। या वैसे यहाँ डी टी आता है लेकिन टी लिख सकते हैं, क्यों? क्योंकि हमको डी शून्य का मान प्राप्त है, ठीक है दोस्तों? तो यहाँ पर सौ लिखे चाहे सौ ऋण शून्य लिखे, मान तो सौ ही आने वाला है वैसे, ठीक है? और ये किसके मान के बराबर हो जाएगा? डी टी के, और डी टी का ही तो मान निकालना है, तो गुना भाग करके जो भी मान आएगा वही डी टी का मान रहेगा, ठीक है दोस्तों?
मान क्या आ जाएगा हमारे पास में? सात हजार चार सौ तिहत्तर। और मात्रक क्या आ जाएगा दोस्तों? जिस मात्रक को हमने लिया था इनपुट डेटा में वही आएगा, किलोग्राम प्रति मीटर की घात तीन, क्योंकि मात्रक हमें कभी भी परिवर्तन नहीं किया है हमने, ठीक है। तो यहाँ पर मात्रक लिख देते हैं किलोग्राम प्रति मीटर की घात में तीन। तो दिए गए प्रश्न में हमसे क्या पूछा था कि घनत्व का मान कितना हो जाएगा 100 डिग्री सेल्सियस पे, और हमको शून्य डिग्री सेल्सियस पे मान दिया था। तो मान हमने निकाल लिया है सात दशमलव चार सात तीन गुना दस की घात में तीन, मात्रक है किलोग्राम प्रति मीटर की घात तीन, ऐसा ही मात्रक यही आ जाएगा हमारा उत्तर, ठीक है। 100 डिग्री सेल्सियस पे उसी वस्तु का, उसी पदार्थ का, मतलब लोहे का घनत्व का मात्रक ये हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो यही दिए गए प्रश्न के लिए हमारा उत्तर है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।